भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fantasy legend Akhada में। तो दोस्तों ECC women's T ten series आज से स्टार्ट हो रही है, न्यू सीरीज़ है दोस्तों। तो इस न्यू सीरीज़ को अपन शुरू से लेकर एंड तक, पहले मैच से लेकर के दोस्तों आखिरी मैच तक कवर करेंगे। और इस वीडियो में दोस्तों आप लोग को मैं सभी प्लेयर्स के बारे में बताने वाला हूं दोस्तों, ऐसे कौन-कौन से प्लेयर्स हैं जो आज आपके लिए ट्रम्प रहेंगे और ऐसे कौन-कौन से प्लेयर हैं जिसको आप कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई करके चलोगे अपनी टीम में। तो इस वीडियो में दोस्तों आप लोगों को पूरी नॉलेज मिलेगी, बस आप लोग चैनल, अ, वीडियो को लास्ट तक देखना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना यार, क्योंकि पूरी सीरीज़ कवर करेंगे तो आपको ज़रूरत पड़ेगी। हाँ, और टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो बिल्कुल आप लोग टेलीग्राम चैनल को तो ज़रूर ज्वाइन करना, क्योंकि दोस्तों टेलीग्राम पे ही आपको सभी चीज़ें यहाँ पे मिलने वाली है। जैसे कि सबसे पहले टॉस एंड लाइनअप के अपडेट मिल जाते हैं, और कोई भी जैसे नया प्लेयर खेलता है ना तो मैं आपको उसके स्टेट्स भी यहीं पे दे देता हूँ। जैसे कोई भी नया प्लेयर खेले तो मैं आपको उसके बारे में पूरा नॉलेज देने की कोशिश करता हूँ। ग्रैंड लीग वगैरह के कॉम्बिनेशंस भी मैं पर्सनली लोगों को शेयर कर देता हूँ। तो सभी चीज़ें हैं, ट्रम्प प्लेयर से लेकर के दोस्तों बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन सभी चीज़ें आपको मिलेंगी टेलीग्राम पे। टेलीग्राम का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में है, वहीं से आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन करो। और चलिए दोस्तों आगे बात करें प्लेयर्स के बारे में, मैच के बारे में। तो दोस्तों ये मैच नंबर पहला खेला जाएगा इस ECC women's T ten का, ठीक है। मैच स्टार्ट होगा दोस्तों दो बज के पंद्रह मिनट में। इस और पिच रिपोर्ट यहाँ पे वेन्यू की बात करें तो देखो करतावा वाल स्पेन में मैच खेला जाएगा, स्पेन में ही मैच है दोस्तों, और बैलेंस सरफेस ही रहता है यहाँ का। यहाँ पे एक चीज़ देखो, हेड टू हेड रिकॉर्ड, तो तीन मैच खेले गए हैं दोस्तों स्पेन ऑस्ट्रिया वुमेंस की टीम ने, और तीनों के तीनों मैच ऑस्ट्रिया वुमेंस की टीम ने विन किया है। अभी तक स्पेन वुमेंस की टीम एक भी मैच नहीं विन किया है। एवरेज स्कोर दोस्तों सौ तक आस, आस, सौ के आसपास आपको देखने को मिलेगा। बात करें स्पेन वुमेंस को प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में तो दोस्तों स्पेन वुमेंस की तरफ से पायल चिलोंगिया आपको मोस्ट प्रोबेबली ओपन करते दिखेंगे नाओमी हिलमैन के साथ। दोनों अच्छे प्लेयर हैं। पायल चिलो, चिलोंगिया दोस्तों देख सकते हो इसका टी टेन के अंदर पाँच मैच में पैंसठ रन है, इक्कीस का एवरेज है और पाँच इनिंग के अंदर पूरा बॉलिंग करके चार विकेट लेकर गई है। तो बेहतरीन ऑलराउंडर प्लेयर है, ओपनिंग करेगी प्लस दोस्तों दो ओवर की बॉलिंग आपके लिए कर सकती है, बिल्कुल इसको टीम में लेकर के चलिएगा। और उसके बाद आपको दिखेंगे नाओमी हिलमैन जो कि पायल के साथ आएंगी ओपनिंग पे, ठीक है। नाओमी का छः मैच के अंदर एक सौ छियासी रन है, छियालीस का एवरेज है, बैटिंग काफ़ी शानदार है इनका, बॉलिंग थोड़ा कम कराती हैं, ठीक है, और विकेट्स थोड़ा सा कम मिलते हैं इनको, लेकिन दोस्तों आज के मैच में आपको एक से दो ओवर की बॉलिंग करते हुए दिखेंगी, तो इनको भी लेकर के चलना, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट्स दे करके जा सकती हैं। उसके बाद वन डाउन पे आएंगी एमी ब्राउन। एमी ब्राउन का देख सकते हो छः मैच के अंदर पैंतालीस रन है, पंद्रह का एवरेज है। बॉलिंग से बात करें दोस्तों तो पाँच इनिंग के अंदर बॉलिंग की है और दो विकेट लेकर के गई हैं, तो ये भी दोस्तों लगभग सभी मैचेस में बॉलिंग करती हैं, तो इनका टॉप ऑर्डर जो है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है दोस्तों आज के मैच के लिए, ठीक है। उसके बाद आपको दिखेंगे यहाँ से एल्स्पेथ फाउलर, छः मैच खेली हैं, चौंतीस रन है, चौंतीस का एवरेज है इनका।
प्लेयर अच्छा है, अच्छी है और ये ना मेरे ख्याल से आपको ओपनिंग में भी आते हुए दिख सकती हैं। बाकी लाइनअप आएगा फाइनल तो ही मैं बता पाऊंगा कि कितने नंबर पर बैटिंग करेंगी, ठीक है। बाकी प्लेयर ये अच्छी हैं। उसके बाद दोस्तों उषा उसवा सैयद हैं, छः मैच खेली हैं, अट्ठाईस रन, चौदह के एवरेज से रन करती हैं, छः इनिंग के अंदर दोस्तों चार विकेट का रिकॉर्ड है। तो ये ना बॉलिंग दो ओवर की करेंगी ही करेंगी, प्लस दोस्तों आपको ये बैटिंग से भी पॉइंट्स दे करके जा सकती हैं, तो इनको ध्यान देना, अच्छी प्लेयर हैं ये। उसके बाद आपको दिखेंगे एंड्रा डेविडसन सोलर, इनका दोस्तों डोमेस्टिक का रिकॉर्ड मुझे मिला है, नौ मैच के अंदर बयासी रन है, बीस का एवरेज है इनका, छः इनिंग के अंदर बॉलिंग की है, पाँच विकेट का रिकॉर्ड है। तो इनका भी अच्छा खासा रिकॉर्ड लगा मुझे, वैसे अगर खेलती है तो बिल्कुल ध्यान दे करके चलना। उनके बाद दोस्तों आपको दिखेंगे सामिया बसरत, देखो तीन मैच तैंतीस रन, सोलह का एवरेज है इनका, तीन इनिंग के अंदर बॉलिंग की है और उनका तीन विकेट का रिकॉर्ड है। तो ये गेम चेंजर हो सकती है प्लेयर, जिनका सिलेक्शन बहुत कम है, आगे मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद दोस्तों तसीबा मिर्जा है, छः मैच पैंतीस रन है, सत्रह का एवरेज है इनका, इनका भी ठीक ठाक ही अभी तक परफॉर्मेंस लगा है मुझे, लेकिन बैटिंग थोड़ा सा इनका डाउन रहता है, बैटिंग डाउन रहता है थोड़ा, ये चीज़ देख करके चलिएगा, ठीक है। उसके बाद अनीसा अजमत हैं, चार मैच खेली हैं, बॉलिंग से ही देखा जाए तो तीन इनिंग के अंदर दो विकेट लेकर के गई हैं, तो बॉलिंग ये कर सकती हैं, एक से दो ओवर की बॉलिंग इनको मिल सकता है टीम की तरफ से। उसके बाद दोस्तों आपको दिखेंगे यहाँ से मैमूना रियाज, देख सकते हो तीन मैच खेली हैं, दो इनिंग के अंदर ये बॉलिंग की है और दो विकेट लेकर के गई हैं, तो इनका भी रिकॉर्ड मुझे अच्छा लगा, खेलती हैं तो ध्यान देकर चलना। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच ही खेली है अभी तक, टी टेन का मैच एक भी नहीं खेली है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों राबिया मुश्ताक हैं, चार मैचेस देखो टी टेन के खेली हैं और दो इनिंग के अंदर इन्होंने बॉलिंग किया है जिसमें दो विकेट लेकर के गई हैं, तो ये चीज़ अच्छा है इनका रिकॉर्ड कि दो इनिंग से बॉलिंग किया, विकेट भी दो मिल गए इनको, तो बढ़िया है प्लेयर, देख लेना अगर खेलती है तो। यहाँ से दोस्तों जो मैं अपनी टीम से लेकर के चलूँगा ना, देखो पायल चिलोंगिया को लेकर के चलूँगा, नाओमी हिलमैन को लेकर के चलने वाला हूँ टीम में, और यहाँ से एमी ब्राउन करेरा है, इंपॉर्टेंट रहेंगे मेरे लिए तो इनको लेकर के चलूँगा, और एल्सपथ फाउलर है दोस्तों, इनको लेकर के चलो। यहाँ से उसवा सैयद है जिनको आप अपनी टीम में प्रेफरेंस दे करके चल सकते हो। नीचे से दोस्तों आपके लिए देखो आ, सम, समिया है, इनको आप ध्यान दे करके चलना, और इधर से आपको मैमूना रियाज और राबिया मुश्ताक दोनों में से एक प्लेयर पे ध्यान दे करके चलना है। अनिसा अजमत का भी ठीक ठाक रिकॉर्ड है, ये चीज़ भी आप लोग को पता होना चाहिए, ठीक है। तो इन पे इनके रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं। बस दोस्तों बॉलिंग किसको किसको मिलेगा ये बोल पाना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। बेंच से अगर कोई भी खेलते हैं तो देख लीजिए इनके रिकॉर्ड, और मैं आपको अपडेट भी कर दूंगा। स्टार्टिंग कवर दोस्तों पायल चिलोंगिया हैं, उसवा सैयद हैं। डेथ ओवर्स में दोस्तों पायल चिलोंगिया हैं और मैमूना रियाज हैं, आपको डेथ ओवर्स में बॉलिंग करते हुए दिख सकती हैं। आगे बात करें दोस्तों टीम ऑस्ट्रिया के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो देखो ऑस्ट्रिया की टीम से दोस्तों प्रिया सबू हैं और बुसरा उका है दोस्तों, आपको मोस्ट प्रोबेबली ओपन करते हुए दिखेंगी। प्रिया सबू का देख सकते हो छः मैच के अंदर तिरानवे तिरासी हाँ नाइन्टी थ्री रन है और थर्टी वन का एवरेज है दोस्तों इनका, तो बेहतरीन आ, इनका रिकॉर्ड है बैटिंग से। बॉलिंग थोड़ा कम करती है, तीन इनिंग के अंदर बॉलिंग किया है, एक विकेट लेकर के गई हैं। तो इस सीरीज़ में देखना पड़ेगा कि इनको एक आध ओवर मिलता है, एक आध ओवर मिल जाए तो फिर और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगा, सीवीसी का चॉइस अच्छा रहेगा इनका, ठीक है।
बुसरा उका है, देखो छः मैच खेली है, चौवन रन दस का एवरेज है, उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन दोस्तों टॉप ऑर्डर पर अगर बैटिंग करेंगी तो पॉइंट्स दे करके जा सकती हैं। उसके बाद आपको दिखेंगी जो एंटोनजे एंटोनीज, ठीक है, जो एंटोनीज जो भी नाम है इनका, थोड़ा सा लंबा चौड़ा नाम है, तो छः मैच के अंदर दोस्तों छः रन है और तीन इनिंग के अंदर बॉलिंग करके एक विकेट है। इनको मैं इसीलिए लिखा हूँ क्योंकि दोस्तों टी ट्वेंटी का मैंने इनका रिकॉर्ड दिखाया है और रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। मैं यहाँ पे मेंशन नहीं किया हूँ, टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड बेहतरीन है इनका और टी टेन के अंदर थोड़ा सा चांस कम मिला था, इसीलिए इनका उतना अच्छा खासा यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं दिख रहा है, लेकिन टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, इनका देख लेना, काफ़ी बढ़िया रिकॉर्ड है। खेलती है तो बिल्कुल इनके बारे में सोचेंगे। उसके बाद दोस्तों मल्लिका महादेवा है, मल्लिका महादेवा पाँच मैच खेली है जिसमें पचास रन है, पचास का एवरेज है इनका और पाँच इनिंग के अंदर दोस्तों बॉलिंग की है और पाँच विकेट लेकर के गई हैं। तो बॉलिंग आपको दो ओवर करते दिखेंगी, स्टार्टिंग के ओवर में एक ओवर डालती हैं प्लस डेथ ओवर में एक ओवर डालती हैं, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगी। उसके बाद इम्मा किरमैन है, चार मैच पंद्रह रन, सात का एवरेज है, उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं लगा। शीतल भारद्वाज है दोस्तों, छः मैच पच्चीस रन, पाँच का एवरेज है, तीन इनिंग के अंदर बॉलिंग किए हैं और जीरो विकेट है, तो इनका भी रिकॉर्ड मुझे उतना अच्छा खासा नहीं लगा, बाकी देख लेना। उसके बाद हन्ना सिम्पसन पार्कर है, देखो तीन मैच दस रन और एवरेज तो अवेलेबल नहीं है, एक इनिंग के अंदर दोस्तों विकेट लेस रही है, तो इनका भी इतना अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं है। यहाँ से दोस्तों श्रिया कोमती हैं, टी टेन के अंदर देखो पाँच मैच खेली है और पाँच इनिंग के अंदर बॉलिंग करते हुए तीन विकेट लेकर के गई हैं, तो बॉलिंग ही अच्छा करती हैं, अगर खेलती हैं तो ध्यान दे करके चलना। उसके बाद दोस्तों आपको दिखेंगे सौजन्य, सौजन्य का ठीक ठाक रिकॉर्ड लगा, चार इनिंग के अंदर दो विकेट का, दो ओवर की बॉलिंग करती है हर मैच में, अगर खेलती है तो इंपॉर्टेंट रहेंगी, बिल्कुल ध्यान दे करके चलेंगे इनको। आसमान सैफ़ी देखो पाँच मैच खेली है और चार इनिंग के अंदर बॉलिंग करके एक ही विकेट लेकर के गई हैं, तो ज़्यादा विकेट इनसे एक्सपेक्ट मत करना, कभी एक आध मैच में विकेट मिल जाए तो बात अलग है, बाकी देख लीजिएगा, लेना रहेगा तो लेकर के चल सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ से देखेंगे प्र, प्रवीता, इनको नहीं लेंगे, ड्रॉप करके चलेंगे। यहाँ से लेने लायक जो प्लेयर हैं जिन पे आप फोकस करो, देखो प्रिया सबू पे फोकस करो, बुसरा उका पे कर सकते हो आप लोग, और यहाँ पे मल्लिका महादेवा है, इन पे फोकस कर सकते हो, और एंटोन एंटोनीज इन पे आप देख लेना, मैं आपको रिकॉर्ड जैसे बताऊंगा तो फिर आपको लेना नहीं लेना आपकी मर्जी रहेगी। यहाँ नीचे से दोस्तों श्रिया कोमती हैं, इन पे फोकस करके चलेंगे, और सौजन्य है, इनको लेकर के चल सकते हो। तो यही प्लेयर है यहाँ से इंपॉर्टेंट, बाकी उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे बेंच से देख सकते हो, इधर से कोई भी अगर खेलता है तो मैं आपको कर दूंगा टेलीग्राम पे अपडेट। बात करो दोस्तों स्टार्टिंग के ओवर की, तो मल्लिका महादेवा, श्रिया कोमती है। डेथ ओवर्स में दोस्तों मल्लिका महादेवा, सौजन्य चामुंडिया है, आपको मोस्ट प्रोबेबली डेथ ओवर्स में बॉलिंग करते हुए दिखेंगी। तो ये तो हो गया दोस्तों ओवरऑल प्लेयर के रिकॉर्ड के बारे में। अब आगे बात करें अपन एक डेमो टीम की।
तो भाइयों यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन में देखो आपको टी मिर्जा दिखेंगी, इनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है, लेकिन इनका बैटिंग में बता दूं कि <laughs> थोड़ा सा नीचे रहता है, तो मैं इसलिए इनको प्रेफरेंस नहीं दे रहा हूँ। टॉप ऑर्डर में बी उका दोस्तों आपको बैटिंग करते हुए दिखेंगी, तो उका को आप यहाँ से प्रेफरेंस दे सकते हो, ठीक है। नुकाला का भी अच्छा खासा यहाँ पे रिकॉर्ड है, लेकिन फिर भी दोस्तों मैं इन पे कॉन्फिडेंस नहीं हूँ उतना, लेकिन अभी बुका को मैं यहाँ से लेकर के जाने वाला हूँ। टी मिर्जा का सिलेक्शन बहुत ही ज़्यादा है, लेकिन फिर भी मैं नहीं लूँगा। रिकॉर्ड ठीक है टी मिर्जा का, लेकिन दोस्तों बैटिंग थोड़ा सा नीचे रहेगा, ठीक है। बैटिंग सेक्शन की तरफ आएँ तो देखो फाउलर हैं, एक अच्छी ऑप्शन रहेंगी यहाँ से, तो इनको अपने टीम में लेकर के चलो, ठीक है। सिम्सन पार्कर को चाहो तो यहाँ से सिम्सन पार्कर को भी अपनी टीम में लेकर के चल सकते हो, इनका भी रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन मैं अभी नहीं लिया हूँ। किरमैन और अज, अजमत का अजमत का रिकॉर्ड ठीक ठाक है दोस्तों, इनको लेकर के चल सकते हो। अनिसा अजमत बॉलिंग कर सकती हैं, लेकिन पता नहीं इस सीरीज़ में इनको बॉलिंग मिलेगा कि नहीं। और ये हमारे एंड्रा डेविडसन सोलर, इनका मैंने रिकॉर्ड बताया आपको टी ट्वेंटी का डोमेस्टिक का, पीछे जा कर के देखना, अगर लाइनअप में आएंगे तो जीएल वगैरह में देख लेना, बिल्कुल इनको लेकर के चल लेना, ठीक है। अभी दोस्तों बैटिंग सेक्शन से तो मैं एक ही प्लेयर लेकर के चल रहा हूँ जो कि हमारी फाउलर हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में आए तो महादेवा लेकर के चलेंगे, स्टार्टिंग के ओवर में दो, स्टार्टिंग के ओवर में एक ओवर, डेथ में एक ओवर डालेंगी। तो उसके बाद हिलमैन को लेकर के चलना है दोस्तों, पी सबू है इनको लेकर के चलेंगे, सैयद को लेकर के चलेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे चिलोंगिया, ठीक है, इनको भी लेकर चलेंगे, पायल को इंपॉर्टेंट रहेंगी, ए ब्राउन करेरा है इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इनको भी लेकर के चलेंगे। यहाँ पे देखो एंटो एंटोनीस का यहाँ पे मैं आपको बार बार जिक्र कर रहा हूँ, इनको आप ध्यान दे करके चलना, अगर खेलेंगी तो इनको डायरेक्ट पिक करके चल सकते हो, ठीक है। बाकी दोस्तों ये छह प्लेयर जो हैं ऑलराउंडर सेक्शन से बेहतरीन है। देखो ब्राउन करेरा का सिलेक्शन कम है, इनका सिलेक्शन कम है, लेकिन ये दोनों प्लेयर ना ट्रम्प हो सकते हैं आज के मैच के लिए। बॉलिंग सेक्शन में आ जाएँ दोस्तों तो यहाँ से कोमती हैं एक प्लेयर, इनको तो ड्रॉप मत करना अपनी टीम में। और एक प्लेयर दोस्तों यहाँ पे चामुंडिया आपको दिखेंगी, जिनका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। सौजन्य चामुंडिया बढ़िया प्लेयर है, ट्राई करना चाहो तो इनको कर सकते हो। और यहाँ पे दोस्तों रियाज है, मुश्ताक है, तो रियाज को भी आप लेना चाहो तो लेकर चल सकते हो। मैंने आपको बताया है इसका टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड, ठीक है। तो टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड के बेस पे आप इसको लेना चाहो तो आप इसको भी अपनी टीम में लेकर के चल सकते हो। मुश्ताक का भी ठीक ठाक रिकॉर्ड है, लेकिन मैं इनको अभी टीम में नहीं ले रहा हूँ, पता नहीं ये बॉलिंग करेंगी कि नहीं करेंगी, तो ये चीज़ थोड़ा सा देखने लायक रहे हैं। यहाँ पे दोस्तों चामुंडिया को अपनी टीम में लेते हैं क्योंकि दोस्तों थोड़ा सा इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक है, बॉलिंग के चांसेस रहेंगे इनके। तो दोस्तों ये मेरी इस मैच की डेमो टीम है। और यहाँ पे मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ आप लोग के लिए तो देखो महादेवा एक अच्छी ऑप्शन रहेंगी, प्रिया सबू एक अच्छी ऑप्शन रहेंगी, प्रिया एक अच्छी ऑप्शन रहेंगी और यहाँ पे हिलमैन एक अच्छी ऑप्शन रहेंगी। तो दोस्तों ये चार जो प्लेयर है ना कैप्टन वाइस कैप्टन के मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे दावेदार, और इन्हीं में से दोस्तों मैं कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करूंगा। बाकी दोस्तों जो मेरी फाइनल टीम रहेगी मैं आपको दूंगा टेलीग्राम चैनल पे आफ्टर टॉस, तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.